hello everyone, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ की हिस्ट्री का चैप्टर फर्स्ट ईंटे मनके और अस्थियाँ। इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसमें हम थ्री नंबर और एट नंबर के जो हमारे तीन और आठ नंबर वाले क्वेश्चन आते हैं उसको हम यहाँ पे ध्यान से देखेंगे। इसमें आपके शॉर्ट क्वेश्चन भी कवर हो जाएंगे और लॉन्ग क्वेश्चन भी कवर हो जाएंगे, ठीक है। और आपके चाहे मिड टर्म का एग्जाम हो, चाहे प्री बोर्ड का एग्जाम हो, चाहे आपका बोर्ड एग्जाम हो या कोई भी एग्जाम हो, इस चैप्टर में से जो भी क्वेश्चन आपके बनते हैं सारे क्वेश्चन कवर करा दूंगा। सारे एग्जाम के लिए ये वीडियो जो है बहुत हेल्पफुल होगी। एक बार आप सिलेबस को, सॉरी सैम्पल क्वेश्चन पेपर को ध्यान से देखिए। सिलेबस तो मैंने पहले कवर करा रखा है आपका। सैम्पल क्वेश्चन पेपर आप ध्यान से देखोगे तो आपको पता लगेगा कि जो आपका सेक्शन बी आता है और सेक्शन सी आता है, सेक्शन बी में आपके कितने नंबर के क्वेश्चन आते हैं, तीन नंबर के आते हैं, और सेक्शन सी में आपके आठ नंबर के आते हैं। इसको आप शॉर्ट क्वेश्चन मान लीजिए, इसको आप लॉन्ग क्वेश्चन कह लो, ठीक है। तो हमको ये देखने हैं। और सारे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप इस वीडियो में देख रहे हो, ये क्वेश्चन प्लस में और कई सारे क्वेश्चन आपको हमारी वेबसाइट में फ्री में अवेलेबल हैं। आपको गूगल में जाके Eklavya study point dot com search करना है, उसके बाद क्लास ट्वेल्थ में जाना है, उसके बाद आपको सब्जेक्ट में जाना है और आपके सामने ऐसी टेबल ओपन होगी। इस टेबल में जाके आप यहाँ पे जो शॉर्ट क्वेश्चन और लॉन्ग क्वेश्चन वाला ऑप्शन देख रहे हैं, यहाँ पे आपको शॉर्ट क्वेश्चन मिल जाएंगे। अगर आपको एमसीक्यू देखने हैं तो आप यहाँ पे जाइए, चैप्टर के नोट्स देखने हैं तो आपको यहाँ पे जाना है, और अगर आपको मैप देखने हैं तो आपके लिए यहाँ पे ऑप्शन बना रखा है, ठीक है। तो आपको सारे प्रकार के क्वेश्चन जो आपके पेपर में आते हैं हमारी वेबसाइट में फ्री में मिल जाएंगे, आप आराम से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। सिलेबस देखिए, देखिए आपकी अगर मैं बात करूं मिड टर्म की तो आपके सात चैप्टर आएंगे, मिड टर्म के बाद आपके पूरी कंप्लीट आने वाले हैं, ठीक है। तो जो ये आपके चैप्टर हैं सारे के सारे चैप्टर मैंने करा रखे हैं, ठीक है। और सभी चैप्टर की मैंने लाइव क्लास भी ली थी जिसमें एमसीक्यू क्वेश्चन करा दिए हैं। तो आपका जो वन मार्क्स वाला एमसीक्यू वाला पोर्शन है वो तो लाइव क्लास में हमने कर लिया डिस्कस, और बाकी चैप्टर में आपको डिटेल में सारी चीज़ें बता रखी है। अगर आपको चैप्टर इससे भी ज़्यादा डिटेल में जानना है, बहुत ज़्यादा डिटेल में, तो आप दो साल पुरानी वीडियो देख सकते हैं। वहाँ पर मैंने बड़े बड़े वीडियो बना रखे हैं चार चार पार्ट में, ठीक है। बाकी आपके टू द सिलेबस जानना है तो आपके लिए ये वीडियो बहुत हेल्पफुल है। आप इन वीडियोज़ को देखो, आपका पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा और सारे टॉपिक जो है आपके मेन वो कवर हो जाएंगे। तीन नंबर आठ नंबर वाले क्वेश्चन को करने वाले हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए आप, आपके सामने स्क्रीन पे है कि हड़प्पाई समाज में सामाजिक आर्थिक भिन्नताओं का अवलोकन करने के लिए पुरातत्वविद जो है वो कौन सी विधियों का यानी कौन से तरीकों का इस्तेमाल करते थे। तो आप समझिए ध्यान से क्वेश्चन में पूछा क्या जा रहा है। इसमें यह बताया जा रहा है कि जो पुरातत्वविद होते हैं, ठीक है, वो समाज में भिन्नता को कैसे पहचानते हैं। देखिए हर समाज में भिन्नता होती है, चाहे वो दुनिया का कोई भी समाज हो, हर समाज में अमीर आदमी भी मिलेंगे, गरीब आदमी भी मिलेंगे, ऐसे लोग भी मिलेंगे जिनके पास बहुत सारी चीज़ों का अभाव होगा, तो ऐसे लोग भी मिलेंगे जिनके पास बहुत पैसा होगा, बहुत लग्जरी लाइफ जीते होंगे, ठीक है। तो हर समाज में भिन्नता होती है, उस भिन्नता को कैसे पहचाना, ठीक है, इन्होंने पुरातत्वविदों ने। ये बात चल रही है हड़प्पाई समाज की, तो इन्होंने कुछ क्राइटेरिया बनाया। जैसे कि सबसे पहले ये देखते थे शवाधान का तरीका, यानी कि जब कोई व्यक्ति मृत हो जाता था, किसी की मृत्यु हो जाती थी, तो उसको जब आ, उसका शवाधान किया जाता था, उस ठीक है, उसके शव को दफना दिया जाता था, तो उस समय में कई कब्रों में से ऐसा पाया गया है कि कुछ कब्रों में से कुछ काफ़ी महँगी चीज़ें रख दी जाती थी, ठीक है। ऐसा शायद ये लोग ये मानते होंगे कि जब कोई व्यक्ति मृत हो जाता है तो उसका शायद वो पुनर्जन्म लेता होगा या उसको वो चीज़ें इस्तेमाल करता होगा, इसीलिए कब्रों में दफना देते होंगे वो। तो कुछ के कुछ कब्रों में से काफ़ी कीमती चीज़ें मिली हैं, तो कीमती चीज़ों को कौन दफनाएगा? जिस जो व्यक्ति अमीर होगा, जिसके पास पैसा होगा, जिसके पास संसाधन होंगे, वही तो कीमती चीज़ें दफनाएगा। तो इससे भी कहीं ना कहीं जो पुरातत्वविद हैं वो अंदाज़ा लगा लेते हैं समाज में भिन्नता का, ठीक है। पहला पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, विलासिता की वस्तुओं की पहचान के द्वारा। अब विलासिता की वस्तु कौन सी होती है? विलासिता की वस्तु को आप मानिए लग्जरी आइटम। लग्जरी आइटम किसके पास होते हैं? ठीक है, लग्जरी आइटम जो होते हैं वो आसानी से स्थानीय बाजार में अवेलेबल नहीं थे, बाहर से कहीं ना कहीं से इंपोर्ट किए जाते थे, ठीक है, मंगाए जाते थे बाहर से। तो ऐसे में लग्जरी वस्तु जो होती थी, विलासिता की वस्तुएँ जो होती थी, उसका उपयोग केवल अमीर लोग ही करते होंगे। तो वो उसके आधार पे भी ये दर, पहचान लेते थे कि लोगों का सामाजिक स्तर किस प्रकार का था, कहाँ पे कैसे लोग रहते थे, ठीक है। नेक्स्ट है लोगों के द्वारा जो रोजमर्रा की जो वस्तुएँ होती हैं उसके उपयोग के द्वारा, यानी जो हम अपनी डेली लाइफ में जो चीज़ें इस्तेमाल करते हैं। एक एग्जांपल मैं आपके सामने देता हूँ सिंपल। मान लीजिए एक गरीब व्यक्ति है, ठीक है, और एक बहुत अमीर व्यक्ति है। अब आप ये सोचिए कि गरीब व्यक्ति अपनी डेली लाइफ में जो चीज़ें इस्तेमाल में ला रहा होगा वो कितनी कीमती हो सकती हैं। खुद से सोचिए, एक अमीर व्यक्ति जो डेली लाइफ में अपने जो कपड़े पहनता होगा या जो खाने की चीज़ें खरीदता होगा या जो भी चीज़ें यूज़ करता होगा, कहीं ना कहीं उसकी चीज़ें ज़्यादा महँगी होगी ना, उसके पास ज़्यादा पैसा है तो वो ज़्यादा महँगी चीज़ें लेता होगा, ब्रांडेड चीज़ें लेता होगा। लेकिन जो गरीब व्यक्ति होगा वो कैसे लेगा, वो बहुत सस्ती चीज़ें लेता होगा। तो यहाँ से हमें कहीं ना कहीं अंतर पता लग जाता है ना, तो वही अंतर इन्होंने यहाँ से पता करा कि डेली लाइफ में जो हम चीज़ें यूज़ करते हैं यहाँ के लोग, उसमें क्या अंतर था। तो इस तरीके से ये जो पुरातत्वविद थे वो पता कर लेते थे समाज में भिन्नता को, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जो पुरातत्वविद हैं वो शिल्प उत्पादन केंद्रों की पहचान कैसे करते थे? बिल्कुल सिंपल है। अब आप समझिए, शिल्प उत्पादन केंद्र का मतलब है जहां पे शिल्प से रिलेटेड काम होता होगा। तो अब उन्हें कैसे पता लगेगा कि भाई यहाँ पे ये जगह उत्पादन केंद्र है या नहीं? तो उसके भी कुछ तरीके होते थे। क्या तरीके होते थे इसको देखते हैं। जैसे मान लीजिए कहीं पे पत्थर के टुकड़े मिल रहे हैं, शंख या फिर तांबा अयस्क मिल रहे हैं, तो उससे अंदाजा इनको लग जाता था कि यहाँ पे शिल्प उत्पादन कार्य हो रहा है, क्योंकि ये सारी चीज़ें उसमें यूज़ में आती हैं, ठीक है। यानी कि कच्चा माल जहाँ से मिलेगा वहाँ से इनको पता लग जाएगा। फिर मान लो कहीं पे कच्चा माल मिल रहा है या फिर जो शिल्प उत्पादन के समय में, ठीक है, जो औजार इस्तेमाल किए जाते हैं, औजार अगर कहीं पे मिल रहे हैं, या फिर अपूर्ण वस्तुएं, यानी कि ऐसी वस्तुएं जो पूरी तरीके से ना बन पाई हो या फेंक दी गई हो, तो ऐसी वस्तुएं जहां से मिलती है वो उससे अंदाजा लगा लेते हैं, ठीक है। इसके अलावा त्याग दिया गया माल, अब जहां पे शिल्प उत्पादन कार्य होता है, ठीक है, जहां पे मान लो मनके बनाए जाते हैं या फिर आप आ, कुछ आभूषण वगैरह बनाए जाते हैं मान लीजिए, तो वहाँ पे कुछ चीज़ें ऐसी होती होंगी जो यूज़ में नहीं आती होंगी, उसको वो फेंक देते होंगे, उनके लिए तो वो कूड़ा करकट हो गया, तो उससे भी ये अंदाज़ा लगा लेते हैं, ठीक है, क्लियर उन्हें पता लग जाता है कि यहाँ पे शिल्प उत्पादन का कार्य होता है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। हड़प्पा के जो निवासी हैं उनकी आर्थिक गतिविधियों पर प्रकाश डालें। आर्थिक गतिविधि क्या होती है? आर्थिक गतिविधि ऐसी गतिविधि होती है जिससे उनको पैसा मिलता हो, यानी हड़प्पा के लोग किस प्रकार से पैसा कमा सकते थे, क्या तरीके होते थे, ठीक है। तो अब देखो सिंपल सिंपल से पॉइंट है, तीन नंबर का क्वेश्चन है ये जो मैं बता रहा हूँ, इसमें आपको तीन ही पॉइंट लिखने हैं। पेपर में तीन नंबर का क्वेश्चन आएगा, तीन ही हेडिंग लिख के उसको एक्सप्लेन करना है। सबसे पहला पॉइंट लिख सकते हो कृषि। तो आप ये कह सकते हो कि हड़प्पा हड़प्पाई लोग जो थे वो कृषि करते थे, कृषि उनकी आर्थिक गतिविधियों में से मुख्य था, वो अलग अलग प्रकार की फसलों को उगाते थे, ठीक है, आप ये बता सकते हो। फिर सेकंड क्या है, व्यापार, क्योंकि हड़प्पा के लोग जो थे वो बाहर से भी व्यापार करते थे। आगे ना आठ नंबर वाले क्वेश्चन में व्यापार का बड़ा टॉपिक है, तो वहां पे आपको डिटेल में समझाऊंगा। यहाँ पे आप ये समझिए कि यहाँ के लोग व्यापार करते थे, तो ये आपका एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका पॉइंट हो जाएगा कि हड़प्पा के जो निवासी थे वो शिल्प कार्य भी करते थे। अभी हमने इससे पहले शिल्प कार्य पढ़ा ना कि वो विभिन्न प्रकार की चीज़ों को बनाया करते थे, ठीक है, उसमें आभूषण वगैरह हो जाएंगे, तो ये कार्य भी करते थे। तो ये इनका कुछ ना कुछ आर्थिक गतिविधियों वाला पॉइंट में आप इसको लिख सकते हो। तीन नंबर का क्वेश्चन है, तीन ही पॉइंट आपके लिए इनफ हो जाएंगे। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए मोहनजोदाड़ो के विशाल स्नानागार जो था उसके बारे में आपको संक्षिप्त में बताना है, शॉर्ट में बताना है। तीन नंबर का क्वेश्चन ये भी है। तो देखिए विशाल स्नानागार जो था वो आंगन में बना एक आयताकार जलाशय होता था, ठीक है, कुछ इस शेप में होता था और इसके चारों साइड सीढ़ियां बनी होती थी, ठीक है, चारों साइड एक गलियारा होता था, नीचे जाने के लिए सीढ़ियां बनी होती थी। इन सीढ़ियों के जरिए इसके तल में जाया जा सकता था, ठीक है, एक ये स्विमिंग पूल टाइप का मान लीजिए कुछ इस प्रकार का ये होता था। और इसके चारों ओर एक गलियारा यानी कि गैलरी टाइप की होती थी चारों साइड, ठीक है, उससे घिरा होता था ये। और जलाशय के नीचे अगर जाना है तो उसमें सीढ़ियाँ बनी होती थी। आपने राजस्थान वगैरह में देखा होगा, आपने वहाँ पे पुराने ज़माने में बावड़ियाँ होती थी, ठीक है, उसमें भी ये होता था, नीचे गहराई में पानी होता था और सीढ़ी नुमा बना होता था, तो सीढ़ी में चल के नीचे जाके पानी को ले सकते थे। कुछ इस प्रकार का आप इसको मान सकते हैं, इस प्रकार का होता था। और ये भी कहा गया है कि ये जो जो विशाल स्नानागार है इसका जो उपयोग है, ठीक है, इसका जो यूज है वो किसी विशेष प्रकार के अनुष्ठानिक स्नान के लिए किया जाता था। ये नहीं कि डेली लाइफ में यूज होने वाली चीज नहीं थी। अनुष्ठानिक स्नान यानी कि किसी विशेष पर्पस में कभी कोई पूजा वगैरह होती होगी तो लोग वहां पे जाके अनुष्ठानिक स्नान करते होंगे, तब इसको यूज में लाया जाता था, ठीक है, डेली यूज करने वाली चीज नहीं थी ये, तो आपको ये बताना था।
सिंपल है, ये सारे वो क्वेश्चन है जो प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चन है और इनके बहुत ज़्यादा चांस होते हैं आपके पेपर में सेम रिपीट होने के। कभी कभी लैंग्वेज को चेंज करके आपसे यही क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, तो क्वेश्चन को ध्यान से समझना है, ठीक है। लैंग्वेज चेंज भी करें तो आपको आंसर पता होना चाहिए। अगला प्रश्न है आपके सामने कि hadappa sabhyta जो है उसके पतन के कारण बताइए। hadappa sabhyta जो थी, ठीक है, इतनी बढ़िया थी, हमने इतना अच्छा अच्छा पढ़ा उसके बारे में, लेकिन कैसे ये सभ्यता खत्म हो गई, किस प्रकार से इस सभ्यता का विनाश हो गया, कैसे ये सभ्यता नष्ट हो गई, ये आपसे बताना है। तो देखिए, एक कारण माना जाता है बाढ़। ऐसा कहा जाता है कि hadappa sabhyta में एक बार बहुत भयंकर बाढ़ आई, जिसके कारण hadappa sabhyta का नाश हो गया, ठीक है, या कई बार बाढ़ आई और ऐसा हो गया, ऐसा माना जा सकता है। फिर एक कारण माना जाता है भूकंप, यानी प्राकृतिक आपदाएं भी आप लिख सकते हो, उसके अंदर भी ये पॉइंट लिख सकते हो, ठीक है। तो भूकंप के कारण भी माना जाता है कि hadappa sabhyta जो थी वो नष्ट हो गई। अकाल के कारण कहा जाता है कि बार बार hadappa sabhyta में अकाल पड़ने लगे थे, जिस कारण ये सभ्यता जो थी वो नष्ट हो गई। फिर कभी-कभी कहा जाता है कि नदियों का मार्ग बदलना। देखिए, नदी जो है उसका अपना एक रास्ता होता है, कभी-कभी क्या होती है, नदियां जो है अपना मार्ग बदल लेती हैं, बाढ़ वगैरह आ जाती है या फिर दूसरे रास्ते में चली जाती है, तो उसके कारण क्या होता है, भयंकर तबाही होती है, तो उससे भी क्या होता है, सब कुछ नष्ट हो जाता है। कभी-कभी कहा जाता है कि भाई विदेशी आक्रमण, कुछ विद्वान ऐसा भी मानते हैं कि विदेशी आक्रमण के कारण भी ऐसा हुआ था। तो ये सारे पॉइंट आप पेपर में लिख सकते हैं और इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बताइए जॉन मार्शल जो थे वो कौन थे, उनका भारतीय इतिहास में क्या योगदान रहा है, आपको इसके बारे में बताना है। तो देखिए, ये जो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण है ना, इसके ये डायरेक्टर जनरल थे, ये तो क्लियर है, अंग्रेज अधिकारी थे, ठीक है। क्या इनका योगदान रहा है, तो देखिए इनके नेतृत्व में ही दयाराम साहनी और रखालदास बनर्जी जो थे, आर डी बनर्जी, इन्होंने hadappa sabhyta की खोज की थी इनके नेतृत्व में, ठीक है। और जब इसकी खोज हुई थी 1924 में, तो मार्शल ने क्या करा था, खोज तो 1921-22 में ही हो गई थी, लेकिन मार्शल ने जब इसको कंफर्म कर लिया कि ये पुरानी प्राचीन सभ्यता है, तो 1924 में इन्होंने पूरी दुनिया के सामने ये रख दिया कि हमने एक नई सभ्यता खोज ली है और ये दुनिया की प्राचीनतम सभ्यताओं में hadappa sabhyta का नाम आता है, ठीक है। तो आपका, आपको इनका ये योगदान बताना है अगर आपके पेपर में क्वेश्चन आता है तो। अगला प्रश्न देखिए, hadappa sabhyta की मुख्य मुख्य देन या फिर उपलब्धियां कौन सी है। जब आप क्लास इलेवेंथ में होंगे तो आपने इलेवेंथ में पढ़ा होगा मेसोपोटामिया की सभ्यता की विश्व को क्या मुख्य देन थी, ऐसा आपने पढ़ा होगा, आपको याद होगा। तो इसी प्रकार से hadappa sabhyta जो है उसने दुनिया को क्या दिया है, क्या देन है इसकी। तो देखिए बहुत सारे पॉइंट बनते हैं और ये क्वेश्चन आएगा तो आठ में भी आ सकता है, तीन में भी आ सकता है, ठीक है। ज्यादातर इसके चांस है कि आपसे आठ मार्क्स में यानी लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा जाएगा। तो देखिए hadappa sabhyta जो है इसने दुनिया को एक समृद्ध एवं उन्नत नगर योजना दी, यानी कि आज के समय में भी जब इतिहासकार पढ़ते हैं इस hadappa sabhyta के बारे में तो वो बहुत ज़्यादा आश्चर्यचकित रह जाते हैं कि आज से पाँच हज़ार साल पीछे भी अगर हम जाएं तो इतनी बेहतरीन व्यवस्था कैसे मतलब हो सकती है, कैसे पॉसिबल था, ये सब कैसे हो पाया। तो ये एक बहुत ही मतलब आप आश्चर्यचकित करने वाली योजना मान सकते हैं कि उन्होंने इतनी बेहतरीन नगर योजना बना रखी थी, वो भी इतने पुराने समय में जब इतने ज़्यादा संसाधन भी नहीं होते थे। एक बहुत अच्छा पॉइंट बनता है, वो है जल निकास प्रणाली। hadappa sabhyta जो जानी जाती है ना, उसके जल निकास प्रणाली के कारण, यानी कि इनकी जो जल निकास प्रणाली थी वो बहुत बेहतरीन थी। अब मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा इस पर, क्योंकि इस पर आगे हमने एक क्वेश्चन रखा हुआ है, क्योंकि पेपर में अलग से भी आता है, ठीक है, वहां पर डिस्कस करेंगे। फिर है विशाल अन्नागार। अब देखो, hadappa sabhyta में लोग रहते थे, वो कृषि भी करते थे, खेती भी करते थे, अनाज भी होता था। अब अनाज को रखने के लिए उनको स्टोरेज चाहिए था, यानी कि अन्नागार चाहिए थे, तो उन्होंने अन्नागार बनाए हुए थे जहां पे वो अपना अनाज जो था, अनाज को स्टोर करके रखा करते थे, ठीक है। फिर है विशाल स्नानागार। इनके पास एक विशाल स्नानागार था। विशाल स्नानागार अभी मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही पढ़ा है कि उसका उपयोग जो है ऐसा माना जाता है कि किसी विशेष अनुष्ठानिक स्नान के लिए किया जाता था, ठीक है, तो ये भी हमने डिटेल में पढ़ लिया है, ठीक है। तो देखिए, जलाशय एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जलाशय भी यहाँ पे एक साक्ष्य के रूप में मिला है, कुएं भी मिले हैं, और ऐसा माना जाता है कि मोहनजोदड़ो जो है वहाँ पे 700 के करीब कुएं मिले हैं और इनका पानी जो है वो सिंचाई में भी इस्तेमाल किया जाता था। इनकी जो भवन निर्माण कला थी वो अद्भुत थी, ठीक है। जो घर बनाते थे इनका जो तरीका था वो बहुत ही डिफरेंट था। नीचे वाले ये प्राइवेसी का बहुत ध्यान रखते थे, घरों को बनाते थे कि कोई आने जाने वाला व्यक्ति है तो वो ताक झांक ना करे इनके घर में, इस चीज़ का भी ध्यान रखते थे। नीचे वाले माले में ये खिड़कियां वगैरह नहीं रखते थे, विंडो नहीं रखते थे। सामाजिक जीवन और सार्वजनिक भवन, तो ये भी कुछ एग्जाम्पल हो सकते हैं, आप इसको बता सकते हो, ठीक है। अब आठ नंबर का क्वेश्चन आता है तो आठ पॉइंट लिखने हैं, तीन नंबर का क्वेश्चन आता है तो तीन पॉइंट लिखने हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, hadappa sabhyta जो है इसकी नगर निर्माण योजना जो है इसके बारे में आपको डिटेल में बताना है, ठीक है। इसमें से यही पॉइंट अभी हमने जस्ट डिस्कस किया ना पिछले क्वेश्चन में, तो सारे पॉइंट एक दूसरे से रिलेट करते हैं, ठीक है। कैसे भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। तो देखिए, hadappa sabhyta क्या है, एक नगरीय सभ्यता है, हम सभी जानते हैं, ग्रामीण सभ्यता नहीं है, याद रखना, ये नगरीय सभ्यता थी। यहाँ की जो नगर निर्माण योजना थी बहुत अद्भुत थी। अद्भुत कैसे थी? क्योंकि यहाँ ये जानी जाती थी अपनी जल निकास प्रणाली के कारण, बहुत ज़्यादा फेमस थी। इसको जो बनाया गया था ना पूरे नियोजन के तहत, नियोजन मतलब पूरे प्लानिंग से बनाया गया था, ठीक है। जो घर थे यहाँ पे, आवास थे और जो नालियां थी उसका जो निर्माण किया गया था वो पूरी प्लानिंग से किया गया था, सोच समझ के, ऐसे नहीं कि कहीं पे कुछ भी बना दिया उल्टा सीधा, सब कुछ बेहतरीन था। और फिर क्या था कि शहरों का जो नक्शा था उसको देखने से ऐसा लगता है कि सड़कों और गलियों को इन्होंने ग्रिड पद्धति में बनाया था। सड़कें जो थी एक दूसरे को समकोण पे काटती थी, ठीक है, बिल्कुल 90 डिग्री पे। और घर में जो स्नाना घर, स्नान घर वगैरह होते थे उसका ध्यान रखा जाता था। और प्राइवेसी का बहुत ज़्यादा ध्यान रखते थे ये लोग। ये जब घर बनाते थे ये क्या करते थे, जो नीचे का हिस्सा होता था वहाँ पे ज़्यादा खिड़की वगैरह नहीं रखते थे ताकि तो लोग आए जाएं अगर सड़कों से तो ताक झांक ना करे कोई, प्राइवेसी वगैरह का ध्यान रखते थे, इस तरीके से बनाते थे।
बस्तियां यहाँ पे मिली हैं वो दो भागों में होती थी, एक दुर्ग और एक निचला शहर, इसके बारे में हमने पढ़ा हुआ है चैप्टर के अंदर। अब देखो ये सारी चीजें हम एक एक पॉइंट में क्यों लिख रहे हैं, इसको हम एक्सप्लेन भी तो कर सकते हैं। आप कहोगे कि सारे एक ही में लिख दिए, इसलिए क्योंकि ये आठ नंबर का क्वेश्चन है, तो सारी चीजें हमें यहाँ पे शॉर्ट में बतानी है, मैक्सिमम चीजें कवर करनी है। देखिए बच्चे पेपर में गलती क्या करते हैं, आठ नंबर का क्वेश्चन है वो एक ही चीज को बहुत बड़ा लिख देते हैं। ऐसा नहीं करना, किसी एक पॉइंट को बहुत बड़ा लिखने की बजाय आप सारे पॉइंट लिखो, ज्यादा से ज्यादा पॉइंट लिखोगे, ज्यादा से ज्यादा चीजों को बताओगे तो आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे। आगे देखो, इनके पास क्या था, जो स्टोरेज करने के लिए अनाज होता था, अनाज के स्टोरेज करने के लिए इन्होंने अन्नागार बना रखे थे। सार्वजनिक अनुष्ठान के लिए इन्होंने विशाल स्नानागार बनाया हुआ था। इनके मकान जो होते थे वो पक्की ईंटों के बने होते थे, ठीक है, बहुत सोच समझ के बनाया जाता था। ये सारे तरीके होते थे, तो आप इन्हें बता सकते हो। अगला प्रश्न देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बताइए हड़प्पा संस्कृति की कृषि और कृषि प्रौद्योगिकी के मुख्य पक्ष कौन से हैं। तो सबसे पहले हम हड़प्पा की जो संस्कृति है उसमें कृषि को समझते हैं। क्या हड़प्पा के लोग कृषि करते थे? तो हमारा जवाब है बिल्कुल यस, ठीक है, यानी कि हाँ हड़प्पा के लोग जो थे वो कृषि करते थे। हड़प्पा के जो स्थल है वहां से अनाज के दाने के सबूत मिले हैं, साक्ष्य मिले हैं। ये लोग गेहूं, जौ, दालें, ठीक है, सफेद चना, तिल वगैरह उगाया करते थे क्योंकि इसके सबूत मिले हैं। गुजरात में बाजरे के दाने मिले हैं, तो यानी कि गुजरात में बाजरे की खेती होती होगी। देखिए चावल के दाने जो हैं यहाँ पे काफी कम मिले हैं, तो इससे क्या अंदाजा लगाया जा सकता है कि ये लोग चावल की खेती ज्यादा नहीं करते होंगे, ठीक है, तभी तो कम मिले हैं। आगे देखिए, इससे ये भी पता लगता है कि ये लोग जो थे वो कृषि करते थे, क्लियर है। अब इसी में आपसे आगे पूछा हुआ है कि कृषि प्रौद्योगिकी के बारे में बताना है। कृषि प्रौद्योगिकी का मतलब क्या है? सबसे पहले प्रौद्योगिकी का मतलब जान लो। प्रौद्योगिकी का मतलब होता है टेक्नोलॉजी, ठीक है, यानी कौन सी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते थे। आज के समय में ट्रैक्टर होते हैं, ट्रैक्टर से वो उसमें जो लगा के जुताई करते हैं, क्या उस समय ट्रैक्टर होते थे? नहीं होते थे। तो फिर कौन सी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करते होंगे भाई? हल होता होगा, हल से ही जोतते होंगे खेत को, ठीक है, जानवरों का इस्तेमाल करते होंगे। तो ये सब जो उस समय में जो चीजें उपलब्ध थी हमको वो बताना है टेक्नोलॉजी के रूप में। तो देखिए हड़प्पा के लोग खेती करते थे, उसके लिए जो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते थे, तो ये क्या करते थे, जुताई करने के लिए बैल का इस्तेमाल करते थे और हल का इस्तेमाल करते थे, ठीक है। और कालीबंगन जो है राजस्थान में, यहाँ पे क्या सबूत मिले हैं, जुते हुए खेत के सबूत मिले हैं, यानी कि यहाँ पे जुताई वगैरह होती थी, हल वगैरह चलाए जाते थे। और कुछ ना छोटे छोटे मॉडल मिले हैं, नमूने जिसको कहा जाता है, मिट्टी के जो खिलौने टाइप के, उसमें हल के और उसके कुछ सबूत मिले थे, उससे भी अंदाजा लगाया जाता है। सिंचाई कहाँ से करते थे? कुएं से पानी ले लेते थे, तालाब से ले लेते थे, नहर से ले लेते थे, ठीक है। और फसल जब काटनी होती थी तो कटाई के लिए ये लोग कटाई के लिए औजार यूज किया करते थे। तो ये कुछ उस समय में कृषि की टेक्नोलॉजी होती थी जो ये लोग इस्तेमाल किया करते थे, ठीक है। तो ये कृषि प्रौद्योगिकी में आप ये पॉइंट लिख सकते हो। अगला प्रश्न देखते हैं, sindhi ghati sabhyta की जो आर्थिक और धार्मिक विशेषता है इसके बारे में बताना है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं आर्थिक फिर धार्मिक। आर्थिक हमने वैसे पहले भी कर लिया है। आर्थिक में क्या था, देखिए ये लोग कृषि करते हैं, हम जानते हैं, हमने पहले भी डिस्कस किया है।
व्यापार करते हैं, ये भी हमने डिस्कस किया है। शिल्प कार्य में संलग्न है, ये भी हमने पढ़ रखा है। पशुपालन भी करते थे, ये भी पढ़ा हुआ है। तो ये सब आप आर्थिक में बताओगे। इसके अलावा दूसरा पॉइंट क्या है, इसमें धार्मिक पूछा हुआ है, तो धार्मिक देखते हैं। देखिए क्या था कि यहाँ जो कुछ मुहरें मिली हैं, मुहरों में अनुष्ठान के दृश्य मिले हैं, ठीक है। इससे पता लगता है कि ये लोग अनुष्ठान वगैरह करते थे, पूजा पाठ करते थे। ये लोग कुछ मुहरों में पेड़ के चित्र मिले हैं, तो इससे ये भी पता लगता है कि ये लोग प्रकृति की पूजा करते थे, यानी कि नेचर की पूजा करते थे। और एक सींग वाला जानवर कई जगह पे मुहरों पे मिला है, इससे ये पता लगता है कि ये उसकी भी उपासना करते थे। आद्य शिव की पूजा भी की जाती थी, ठीक है। हड़प्पा के लोग जो थे मातृ देवी की भी पूजा करते थे, प्रकृति की भी पूजा करते थे। और कई लोग कहते हैं कि ये जो एक आदि एक योगी पुरुष की इमेज मिली है हड़प्पा में, तो ऐसा कहा जाता है वो भगवान शिव थे, ठीक है। उनको पशुपतिनाथ कह सकते हो, आद्य शिव कह सकते हो, उनकी ये लोग पूजा करा करते थे, ऐसा माना जाता है। तो ये धार्मिक विशेषता में आप बता सकते हो। एक क्वेश्चन आपसे ना कभी-कभी पेपर में पूछ लेते हैं, और ये क्वेश्चन पूछते हैं तो बच्चे गलत कर देते हैं, सही से समझना इसका मतलब क्या था। देखिए जो कनिंघम थे ना, क्वेश्चन पेपर में आया हुआ था कि कनिंघम ने किस प्रकार हड़प्पा के महत्व को समझने में चूक गए, या तो ये क्वेश्चन है, या फिर kaningham ka bhram समझाइए। कनिंघम को एक भ्रम हो गया था, ठीक है, एक कंफ्यूजन हो गई थी, वो कंफ्यूजन आपको बतानी है। तो देखिए जो कनिंघम थे ये भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण जो था इसके पहले डायरेक्टर जनरल बनाए गए थे, ये तो हमें समझ में आ गया। इनको क्या विश्वास था, ये ऐसा मानते थे कि भारतीय सभ्यता है ना जो, उसकी शुरुआत जो हुई है वो गंगा घाटी में जो शहरीकरण है, नगरीकरण है, उसके साथ हुई है, ठीक है। इसलिए क्या हुआ, कनिंघम हड़प्पा के महत्व को नहीं समझ पाए। अब एग्जाम्पल से समझाता हूँ। एक बार क्या हुआ, एक अंग्रेज अधिकारी मिला कनिंघम से, उन्होंने क्या करा, उन्होंने एक मुहर दिखाई कनिंघम को। अब कनिंघम ने उस मुहर को देखा बहुत ध्यान से, अच्छे से देखा, पलट पलट कर देखा। उन्होंने उसकी जो डेट बता दी, ठीक है, उन्होंने उसको उस डेट से जोड़ के बता दिया जिस डेट के बारे में उन्होंने पढ़ा था और जिसके बारे में वो पहले से जानते थे, जिसके बारे में उनको पहले से जानकारी थी। लेकिन वो इस चीज़ को नहीं समझ पाए कि वो मुहर उससे भी बहुत ज़्यादा प्राचीन है, यानी कि बहुत पुरानी है। उनको तो ऐसा लगता था कि जो भारतीय सभ्यता है वो तो गंगा घाटी में जो शहरीकरण हुआ है यहाँ से शुरू हो रही है, इससे पहले तो कुछ था ही नहीं, उनको ऐसा लगता था, ठीक है। लेकिन वो तो बहुत प्राचीन थी, वो हड़प्पा की मुहर थी और हड़प्पा की मुहर के बारे में उनको कोई जानकारी नहीं थी, इसीलिए उनको क्या हो गई थी, कंफ्यूजन हो गया था, उन्होंने उसको गलत टाइम पीरियड से जोड़ दिया था। इसी को kaningham ka bhram कहते हैं, या कनिंघम का हड़प्पाई जो महत्व था नहीं समझ पाए, उसमें चूक गए, आप ऐसे भी बता सकते हो। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, hadappa sabhyta की जल निकास प्रणाली पे आपको संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है, ठीक है। जल निकास प्रणाली जो है उसके बारे में बताना है। जल निकास प्रणाली पे क्वेश्चन आता है और बहुत ज्यादा चांस है इस पे क्वेश्चन आपके पेपर में आ, आ ही सकता है, ठीक है। तो इसको देखिए, यहाँ पे क्या था, जल निकास प्रणाली जो थी वो बहुत समृद्ध थी, इसीलिए तो hadappa sabhyta जानी जाती है। विशेषताओं में सबसे पहला पॉइंट यही आता है जल निकास प्रणाली का।
यहाँ पे क्या था, नालियाँ जो थी मिट्टी के गारे और जिप्सम वगैरह से बनाई जाती थी। जिप्सम का जो प्लास्टर वगैरह होता है, ठीक है, पीओपी टाइप का जो होता है, उससे बनाई जाती थी। और इनको बड़े पत्थर से ये ढक देते थे। नालियाँ जो होती थी उसको बड़े से पत्थर से ये ढका करते थे, ठीक है, ताकि पत्थर को उठाया जाए और सफाई किया जा सके। इस तरीके से घर की जो घर में से जो छोटी नाली निकलती थी बाहर जाके, ठीक है, बाहर दूसरी नाली में मिलती थी और लास्ट में जाके वो बड़े बड़े नालों में मिल जाती थी। इस तरीके से पानी बाहर चला जाता था। पहले देखो इन्होंने कितनी ज़्यादा प्लानिंग बनाया था। पहले इन्होंने क्या करा, नाली बनाई और सड़कें बनाई, ठीक है। इसके बाद इन्होंने क्या करा, उसके अगल बगल में घर बनाए, ठीक है। नॉर्मली क्या होता है, लोग घर बनाते हैं बाद में ये चीज़ें बनती है, लेकिन इन्होंने क्या करा, पहले नाली बना दी कि मान लीजिए नाली है, फिर इन्होंने यहाँ पे सड़क बना दी, ठीक है। नाली और सड़क बनने के बाद फिर इन्होंने बनाए अपने अपने घर, यानी पूरी प्लानिंग के तहत इन्होंने घर वगैरह बना रखे थे। तो ये आप जो इसकी जल निकास प्रणाली है उसमें डिटेल में आप बता सकते हो, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, पेपर में पूछा जाएगा। लिपि से भी कभी कभी क्वेश्चन आ जाता है, इंपॉर्टेंट है पर पूछ लेते हैं, कम पूछा जाता है पर कभी कभी आ जाता है। hadappa ki lipi जो है ना, इसकी विशेषता बताइए, या फिर हड़प्पा की जो लिपि है इसको रहस्यमयी लिपि क्यों कहा जाता है भाई बताइए। तो इसलिए रहस्यमयी माना जाता है इसको क्योंकि आज तक इसको कोई पढ़ नहीं पाया, ठीक है, कोई नहीं पढ़ पाया। और इस लिपि में वर्णमाला नहीं है, ठीक है। जैसे हमारी जो लिपि है, हम देवनागरी लिपि हिंदी में जो लिखते हैं वो देवनागरी लिपि होती है। देवनागरी में क्या होती है, वर्णमाला होती है जिसमें आप का से कबूतर, आ से अनार ये सब पढ़ते हो, वो वर्णमाला है। लेकिन यहाँ पे वर्णमाला नहीं थी, बल्कि ये चित्रात्मक थी, यानी कि यहाँ पे चित्र होते थे। अब चित्रात्मक लिपि जो होती है ना वो थोड़ी ज़्यादा मुश्किल होती है वर्णात्मक से। और इसमें ऐसा माना जाता है कि 375 से 400 के करीब जो है यहाँ पे संकेत चिन्ह मिले, यानी चित्र मिले, और इसलिए ये थोड़ी मुश्किल है। और दूसरा, ये लिपि जो है ये दाईं से बाईं ओर लिखी जाती थी, ठीक है। दाईं मतलब होता है राइट और बाईं मतलब होता है लेफ्ट। सही बता रहा हूँ, बताना मुझे कमेंट में, क्योंकि दाईं और बाईं में बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज रहते हैं। तो दाईं से बाईं ओर ये लिखी जाती थी, ठीक है, ये हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, हड़प्पा जो है इसके पश्चिम एशिया के साथ व्यापारिक संबंध थे, इसका वर्णन कीजिए। बिल्कुल थे, हड़प्पा के जो लोग थे वो व्यापार करते थे, ये हमने शुरू में ही पढ़ लिया। तो हड़प्पा जो है वो पश्चिम एशिया के साथ अच्छे व्यापारिक इनके संबंध थे। हड़प्पावासी जो थे ओमान के साथ, ईरान के साथ, इराक के साथ व्यापार करते थे। ओमान से क्या आता था, तांबा आता था, ठीक है, ओमान से तांबा आता था। और जो भारत की बनी हुई वस्तु है उसको निर्यात कर देते थे, यानी एक्सपोर्ट कर देते थे पश्चिम एशिया को, और वहां की चीजों को हम खरीद लेते थे। तो ये व्यापार हमारा इस तरीके से चलता था, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या है, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हैं वो कवर किए हैं। मोस्टली यही क्वेश्चन आपके पेपर में ज़्यादातर रिपीट होकर पूछे जाते हैं। और वीडियो को लाइक जरूर करें, ठीक है। और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लें, class twelve E S P new group नाम से अपना टेलीग्राम पे चैनल है, इसमें जुड़ जाइए। यहाँ पे आपको पीडीएफ नोट्स वगैरह जो हैं वो मिल जाएंगे, और जो हमारी लाइव क्लासेस जब भी होती है तो उसकी अपडेट आपको हमारे टेलीग्राम पे मिलेगी, ठीक है। तो टेलीग्राम पे जुड़ना बहुत ज़रूरी है। अब बात करते हैं इंस्टाग्राम की। यदि आपको कभी कोई समस्या आती है तब आप मुझको मैसेज कर सकते हैं सीधा इंस्टाग्राम पे जाके Eklavya study point आपको ये सर्च करना है। मेरा नाम satender pratap है और आप मुझे इस नाम से सर्च करेंगे और आप मुझे वहाँ पे मैसेज कर देना। कभी-कभी क्या होता है मैं दो दिन चार दिन पाँच दिन में रिप्लाई करता हूँ, मुझे टाइम कम मिलता है, पर मैं रिप्लाई ज़रूर करूँगा, ठीक है। आपकी जो समस्या है उसको समझने की कोशिश करूँगा और आपको आंसर करूँगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें।